Hello friends, how are you all? So welcome back to Medsteps YouTube channel. So in this video we are discussing about anatomy of heart. बहुत जने लोग मेरे को मैसेज करके पूछा है कि heart के बारे में, एनाटॉमिकल heart के बारे में थोड़ा हमको बताना। तो आज मैं आ गया हूँ आपके आगे। So let's begin. सो दोस्तों, anatomy of heart के बारे में आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। Heart होता क्या है? Heart जो है एक होलो ऑर्गन है, ठीक है, मतलब एम्प्टी स्पेस होता है उसके अंदर। अगर heart के heart का इंपॉर्टेंस क्या है, वो पूरा हमारा बॉडी को, ब्लड को पंप करता है, ठीक है, वो नॉन स्टॉप बीट करता ही रहता है। दूसरा, heart का अंदर जो इम्पल्सेस जनरेट होता है वो इम्पल्स से ही वो heart जो है बीटिंग स्टार्ट करता है, ठीक है। दूसरा पॉइंट, हमारा हमारा अप्रॉक्सीमेटली ये होता है, उसका साइज होता है हमारा विस्ट के हिसाब से। अगर आपका विस्ट कितना है, सेम टू सेम उतना ही आपका heart का साइज जो है होता है, ठीक है। अभी हम लोग देख रहे हैं आज ये वीडियो में हम लोग कौन कौन सी टॉपिक्स डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। फर्स्ट है हम लोग इंट्रोडक्शन, उसके बाद heart का डायमेंशंस क्या क्या है, कितना कितना होता है। दूसरा surface projections of heart and relations and sulci, sulci के बारे में मैं आपको बाद में समझाऊंगा, ठीक है। नेक्स्ट है pericardial sinus and pericardium, heart के चैम्बर्स के बारे में, एंड दूसरा वाल्व्स के बारे में, एंड कोरोनरी आर्टरी सिस्टम किसका, heart का। आज हम लोग ये सब कुछ हम लोग ये वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। सो फर्स्ट वन इंट्रोडक्शन देखो। इंट्रोडक्शन के अंदर <clears throat> अगर आप देखेंगे तो यह लिखा हुआ है heart क्या है, एक होलो ऑर्गन है। होलो ऑर्गन मतलब क्या है, वो एक एम्प्टी स्पेस है, ठीक है। उसके अंदर ओनली ब्लड जो है पंप करने के लिए एक एम्प्टी स्पेस को हम लोग बोलते हैं होलो ऑर्गन। दूसरा एक कोन शेप में होता है, दूसरा ये मस्कुलर पंप है। ये heart बनता है मसल से एंड उससे heart जो है पंप होता रहता है, ठीक है। ये जो है पूरा हमारा heart जो है पूरा लाइफ टाइम में 2.5 बिलियन टाइम्स बीट करता है, ठीक है। कितना बड़ा बात है ना, ये 2.5 बिलियन टाइम्स जो है ये एवरेज लाइफ टाइम में बीट करता है। तीसरा पॉइंट है हमारा जो heart जो है approximately one lakh approximately one lakh twenty thousand kilometres blood vessels के अंदर जो ब्लड पंप होता है ना, वो पूरा one lakh twenty thousand kilometres per hour ये जो है ब्लड जो है पंप होता है। अगर इसको हम कंपेयर करेंगे तो हमारा पूरा अर्थ को इक्वेटर लाइन से 3 टाइम्स हम लोग घूम सकते हैं, उतना heart का महानियत है ये, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे तो ये जो राइट साइड ऑफ heart जो है वो आपको ब्लड जो है लंग्स तक पहुंचाएगा। उसके बाद वहाँ से लंग्स से लेफ्ट एट्रियम तक आएगा, लेफ्ट वेंट्रिकल से आपको लेफ्ट साइड जो है, लेफ्ट साइड से आपको पूरा पूरा बॉडी सिस्टम्स को सबको जाएगा, ठीक है। अब ये देखो इधर क्या है कि राइट वेंट्रिकल, राइट साइड से heart जो है वो आपको ब्लड पंप पल्मोनरी सर्कुलेशन के पास जाएगा। लेफ्ट साइड से जो heart है वो सिस्टमिक सर्कुलेशन के अंदर आपको ब्लड जो है पंप होगा। ये नॉर्मली आपका heart पंप जो है वो 14,000 लीटर्स होता है पर डे। 14,000 लीटर्स को ब्लड जो है पंप करता है, ठीक है। 5 मिलियन लीटर्स कभी पर ईयर, पर ईयर मतलब 365 डेज। ये 365 डेज का अंदर आपको heart जो है पंप करेगा कितना, 5 मिलियन लीटर्स ऑफ ब्लड को, ठीक है। ये है heart का इंट्रोडक्शन, ठीक है। अभी हम लोग जा रहे हैं हमारा डायमेंशंस ऑफ heart को पढ़ने के लिए। देखो dimensions of heart, dimensions of heart, इसके अंदर आप heart का लॉन्ग देखेंगे तो 12 सेंटीमीटर्स, उसको ही हम लोग 5 इंचेस बोलते हैं। Heart का लॉन्ग, लॉन्ग कितना होता है, 12 सेंटीमीटर्स। उसका वाइड 9 सेंटीमीटर्स, 3.5 इंचेस, उसका वाइड, heart का वाइड। नेक्स्ट है उसका थिक, heart का थिकनेस कितना होता है, 6 सेंटीमीटर्स होता है, उसको हम बोलेंगे 2.5 इंचेस। नॉर्मली जो heart का मास मतलब वजन कितना होता है, नॉर्मली फीमेल्स के अंदर हमको दिखेगा, फीमेल्स के अंदर 250 ग्राम्स, ठीक है। वही मेल्स के अंदर देखेंगे तो हमको कितना मिलेगा, 300 ग्राम्स तक हमको heart का हमको दिखाई देगा, वजन होता है, ठीक है। नेक्स्ट, heart नॉर्मली रेस्ट किधर होता है, किधर दिखेगा आपको? Heart जो है हमारा डायफ्राम के ऊपर रहता है। ये डायफ्राम होता किधर है, देखो हमारे बॉडी के अंदर एक स्ट्रक्चर है जो आपको थोरेसिक एंड एब्डोमिनल एरिया को डिवाइड करता है। वो क्या है हमारा, वो है हमारा डायफ्राम, ठीक है। ये डायफ्राम को ऊपर हमारा heart जो है सिचुएटेड होता है, ठीक है। वो नियर मिडलाइन, मिडलाइन मतलब इसको हम बोलते हैं मिडलाइन, उसके अंदर थोरेसिक कैविटी के अंदर, ये जो लंग्स का थोरेसिक होता है ना, उसका कैविटी के अंदर जो heart है डायफ्राम का अंदर, डायफ्राम का सरफेस के ऊपर ये सिचुएटेड होता है heart, ठीक है। अभी सरफेस प्रोजेक्शंस देखो, heart का सरफेस प्रोजेक्शंस, ये जो मैंने पहले बोला था heart लाइस ऑब्लिक्यूली, ऑब्लिक्यूली होता है। ऑब्लिक्यूली मतलब आपको मैं इसको समझाऊंगा, देखो ट्रांसवर्स हॉरिजॉन्टल मतलब ये, ऑब्लिक्यूली मतलब आपको क्रॉस ही जाता है, उसको हम बोलते हैं ऑब्लिक्यूल, ठीक है। इसके अंदर क्या है, heart जो है ऑब्लिक्यूली लाइस होगा किधर, with in the middle mediastinum. देखो ये हमारा चेस्ट है, ठीक है।
चेस्ट के अंदर आपको एग्जैक्टली ये रीजन में आपको लंग जो heart जो है वो दिखेगा। ये दो रीजन्स में आपको क्या है, लंग्स दिखेंगे, ठीक है। ये लंग्स के बीच में जो एरिया है उसको हम बोलते हैं मीडियास्टिनम। ये मीडियास्टिनम डिवाइड होगा तीन पार्ट्स के अंदर, सुपीरियर, मिडिल एंड इंफीरियर। ये जो मिडिल पार्ट के अंदर, मिडिल मीडियास्टिनम के अंदर आपको heart जो है आपको दिखेगा, ठीक है। एंटीरियर सरफेस के अंदर स्टर्नोकोस्टल सरफेस, एंटीरियर मतलब ये एंटीरियर साइड, पीछे पोस्टीरियर साइड। ये एंटीरियर साइड के अंदर स्टर्नम, इधर स्टर्नम एंड कोस्टल जो कार्टिलेजेस, जो रिब्स जो होता है ना, एंड कार्टिलेज, ये तीनों मिलके रहता है हमारा स्टर्नोकोस्टल को हम लोग बोलेंगे। इसका पीछे ही आपको क्या दिखेगा, हमारा right ventricle. अगर कोई भी बंदा आके एक चाकू आपको इससे स्टर्नम के अंदर से घुसा दिया, ठीक है, स्टैब कर दिया, तो वो डायरेक्ट आपको right ventricle को टच होगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्लिनिकल इंपॉर्टेंस है ये। जो एंटीरियर साइड आपको दिखेगा हमारा right ventricle. नेक्स्ट है हमारा पोस्टीरियर साइड। पोस्टीरियर साइड में क्या है आपको, पोस्टीरियर सरफेस के अंदर आपको दिखेगा हमारा लेफ्ट एट्रियम। देखो जो आपको एंटीरियर साइड आपको क्या दिख रहा है, राइट एट्री, right ventricle. अगर पोस्टीरियर साइड में आपको दिख रहा है हमारा लेफ्ट एट्रियम, लेफ्ट एट्रियम जो है हमारा पोस्टीरियर सरफेस के अंदर दिखेगा। नेक्स्ट इंफीरियर, heart की इंफीरियर प्लेस में आपको क्या दिखेगा, हमारा डायफ्रामेटिक सरफेस के अंदर आपको दिखेगा लेफ्ट वेंट्रिकल। क्या दिखेगा, हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल दिखेगा किधर, इंफीरियर प्लेस में। फिर से एक बार रिपीट कर रहा हूँ, एंटीरियर साइड आपको दिखेगा हमारा right ventricle, posterior side में आपको दिखेगा लेफ्ट एट्रियम, इंफीरियर साइड आपको दिखेगा हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल, ठीक है। ये है सरफेस प्रोजेक्शंस। एंड अगर राइट बॉर्डर, राइट देखो राइट साइड जो है एक बॉर्डर लाइन आपको इमेजिन करना पड़ेगा, ठीक है। ये राइट, ये राइट साइड जो है आपको एक बॉर्डर लाइन इमेजिन करो, वहाँ आपको दिखेगा हमारा राइट एट्रियम, ठीक है। लेफ्ट बॉर्डर में हमको दिखेगा लेफ्ट वेंट्रिकल, राइट बॉर्डर में आपको राइट एट्रियम, लेफ्ट बॉर्डर में आपको दिखेगा हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल। अभी एक छोटा पार्ट है उसको हम बोलेंगे एपेक्स। एपेक्स मतलब ये टिप ऑफ the heart है। Heart की जो है आपको बल्जिंग पार्ट छोटा दिखेगा, ये उसको हम बोलेंगे एपेक्स। ये टिप ऑफ the heart है। ये किधर दिखेगा आपको, लेफ्ट फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस के अंदर, वो आपको मैं आपको दिखाऊंगा किधर है। अब एक बार इमेज देख लो, ठीक है, एक बार इमेज देख लो। ये है हमारा रिब केज, टोटली ये है हमारा रिब केज। ये रिब केज अंदर क्या दिख रहा है आपको, ये है पहले स्टर्नम, इसको हम बोलेंगे स्टर्नम, ये है मैनुब्रियम, ये है हमारा रिब्स, रिब्स के अंदर ये है कार्टिलेज। ये क्या है, पूरे एक रिब केज तैयार हुआ, ठीक है, रिब केज बना है। पीछे आप देखेंगे तो आपको वर्टिब्रल कॉलम दिखेगा। अभी heart जो है इस रीजन में आपको सिचुएटेड होता है, ठीक है। ये, ये मिड क्लेविकुलर लाइन, इधर एक क्लेविकल बोन होता है, ये क्लेविकल बोन से आप मिड लाइन आया, तो mid clavicle line and fifth intercostal space, एक है फिफ्थ रिब है ना, फिफ्थ एंड सिक्स्थ रिब, ये बीच में जो स्पेस दिखता है उसको हम बोलेंगे इंटरकोस्टल स्पेस, ठीक है। ये फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस के अंदर आपको mid line of the clavicle bone आपको दिख रहा है, हमारा एपेक्स हार्ट का पार्ट दिखेगा, एपेक्स का पार्ट दिखेगा, ठीक है। ये है हमारा पूरा रिब सिक्स और रिब थ्री, ये है अपर राइट। अपर राइट के अंदर क्या दिखेगा करके बोला मैंने आपको, राइट एट्रियम, और लेफ्ट, लेफ्ट बॉर्डर के अंदर क्या दिखेगा हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल, ठीक है। ये इमेज आपको समझ में आ गया। तो अब हम लोग हार्ट की सरफेस देखेंगे, ठीक है। देखो मैं एपेक्स पार्ट बोल रहा हूँ वो है यही, ठीक है। एक एक बार क्या होता है, लेफ्ट वेंट्रिकल जो है बहुत थिक होता है ना, ज़्यादा बीट करने की वजह से, नहीं तो जेनेटिकल की वजह से, नहीं तो कोई एथलेटिक है उनके अंदर आपको ये एपेक्स पार्ट जो है वो थिन हो जाता रहता है, थिन हो जाता है इसलिए वो बल्ज हो जाएगा, उसका हम बोलते हैं dilated heart, heart ventricle, left ventricle करके बोलेंगे, ठीक है। अभी देखो हार्ट के नॉर्मल बेसिक मैं आपको समझाना चाहता हूँ। फर्स्ट वन, ये superior vena cava and superior vena cava and inferior vena cava जो है वो हमारा वेनस ब्लड, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को लेके आएगा। किधर से? जो सुपीरियर वेना कावा है वो हम हमारा हार्ट, हमारा हेड के रिलेटेड जो भी है, हमारा जो ब्रेन, वो सब कुछ, ठीक है, वो जो ब्लड आता है ना हेड से, वो है कलेक्ट करेगा हमारा सुपीरियर वेना कावा, ठीक है। इंफीरियर वेना कावा जो हमारा lower body organ, systemic circulation, जो भी सिस्टम को ब्लड गया वो when deoxygenated blood, venous blood आएगा हमारा इंफीरियर वेना कावा के अंदर। पोर्ट, पोर्टल सर्कुलेशन सब कुछ आपको लास्ट में मिलेगा हमारा इंफीरियर वेना कावा के अंदर। ये राइट ये जो पल्मर, ये superior vena cava and inferior vena cava दोनों किधर जा रहे हैं, राइट एट्रियम के अंदर, ठीक है। उसके बाद ये राइट एट्रियम से आपको यह है राइट एट्रियम हो गया। अभी जो आपको पल, पल्मोनरी वेन्स दिख रहे हैं, ये पल्मोनरी वेन्स जो है ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेके जाएगा किधर, हमारे लेफ्ट एट्रियम के अंदर। किधर से आ रहा है ये सब कुछ, ये लंग्स से आ रहा है, लंग्स से आ रहे हैं, वो आपको लेफ्ट एट्रियम के अंदर आएगा। पूरा कितना पल्मोनरी वेन्स है, एक है दो, ये दो, पूरा चार पल्मोनरी वेन्स हमको दिखेगा। नेक्स्ट है हमारा आयोटा है। आयोटा, आयोटा डिवाइड हुआ तीन पार्ट्स के अंदर, तीन ब्रांचेस के अंदर, ठीक है। यह है ब्रैकियोसेफेलिक, यह है कॉमन कैरोटिड, यह है हमारा लेफ्ट सबक्लेवियन, ठीक है। यह मैं आपको डीप, डीप में समझाऊंगा थोड़ा आगे जाने के बाद। आपको एक लिगामेंटम आर्टेरियोसम दिखेगा, इसका इंपॉर्टेंस क्या है, ये जब बच्चा मम्मी का वूम में है तब ब्लड सर्कुलेशन करने के लिए लिगामेंटम जो है, लिगामेंटम आर्टेरियोसम जो ओपन होता है, ठीक है। बाद में जब बेबी डिलीवरी हो गया तभी ये ऑटोमेटिकली क्लोज हो जाएगा। अगर क्लोज नहीं हुआ तो हम लोग एक कंडीशन देखेंगे, उसको हम बोलेंगे पेटेंट डक्टस आर्टेरियोसम।
ठीक है। अभी है हम लोग ये सुपीरियर वेना का वो सब कुछ देखा, पल्मोनरी ट्रंक को सब कुछ देखिए, ये है बेसिक है, आपका heart समझ में आ रहा है, ठीक है। ये राइट बॉर्डर में आपको राइट एट्रियम दिखेगा करके बोला, ये है लेफ्ट बॉर्डर में लेफ्ट ventricles, ये एक इंपॉर्टेंट है heart के बारे में बात करना है तो, ठीक है। नेक्स्ट अभी हम लोग एक कैडावर का इमेज के अंदर देखेंगे, ठीक है। ये कैडावर देखो, ये है हमारा सुपीरियर वेना कावा, ठीक है। ये है आर्च ऑफ आयोटा, ये जो एक heart को पूरा एक लेयर्स कवर करके रहेंगे उसका हम लोग बात करेंगे जब पेरिकार्डियम बात करते हैं तभी ये टॉपिक के बारे में हम लोग बात करेंगे, ठीक है। अभी ये जो heart जो है लंग्स के बीच में होता है करके मैंने बोला था ना, ये है हमारा मीडियास्टिनम, मिडिल मीडियास्टिनम। ये नीचे आपको दिख रहा है, ये है हमारा डायाफ्राम, ठीक है। ये है हमारा एपेक्स ऑफ heart, ये left lung and right lung. अभी राइट लंग देखो, इसके अंदर पूरे तीन लोब्स होंगे आपको। ये है सुपीरियर लोब, ये है मिडिल लोब, अंदर आपको दिख, अब बाहर नहीं दिख रहा है, अंदर आपको होता है हमारा इंफीरियर लोब। अब इसके अंदर इंपॉर्टेंस क्या है, superior lobe and middle lobe, इधर एक लाइन दिख रहा है ना, ये लाइन, इसको हम बोलेंगे हॉरिजॉन्टल फिशर। ये हॉरिजॉन्टल फिशर जो है ये डिवाइड करेगा हमारा superior lobe and middle lobe को डिवाइड करेगा, ठीक है। अब इधर नीचे आपको दिख रहा है ना, ये आपको इसके अंदर आपको इंफीरियर लोब होगा, ये है हमारा ऑब्लिक फिशर, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, ऑब्लिक फिशर। इसे राइट लोब के अंदर, राइट लंग के अंदर आपको तीन लोब्स देखने के लिए मिलेंगे, एक superior lobe, middle lobe and inferior, inferior lobe, ठीक है। जो superior lobe and middle lobe को डिवाइड करेगा हॉरिजॉन्टल फिशर, जो मिडिल लोब को एंड इंफीरियर लोब को डिवाइड करेगा हमारा ऑब्लिक फिशर, ठीक है। अभी लेफ्ट लंग देखो, लेफ्ट लंग के अंदर एक आपको इधर एक स्पेस दिख रहा है ना, उसको हम बोलेंगे कार्डियक नॉच। क्या बोलेंगे, कार्डियक नॉच करके बोलेंगे इसको, ठीक है। अभी आपका लंग्स देखो, इधर आपको पूरा ये सब आएगा, ऊपर एक फिशर होता है, उसको हम बोलेंगे ऑब्लिक फिशर। लेफ्ट लंग के अंदर एक ही फिशर होता है क्योंकि लेफ्ट लंग को दो ही लोब्स होता है, ठीक है, इसलिए इधर क्या है, इसको हम बोलेंगे ऑब्लिक फिशर, ठीक है। अभी हम लोग जा रहे हैं हमारा रिलेशंस ऑफ heart के अंदर, heart के रिलेशंस अभी हम लोग पढ़ रहे हैं। देखो मैं पहले एक बात समझाना चाहता हूँ, रिलेशंस कैसे पढ़ेंगे हम लोग, ऐसे पढ़ेंगे। ये heart है फॉर एग्जाम्पल, जो अपर पार्ट है उसको हम बोलेंगे सुपीरियर, जो नीचे पार्ट है उसको हम बोलेंगे इंफीरियर, जो आगे पार्ट है उसको हम बोलेंगे एंटीरियर, जो पीछ-, पीछे पार्ट है उसको हम बोलेंगे पोस्टीरियर, ठीक है। अब इसको साइड्स में जो है उसको हम बोलेंगे लेटरल पार्ट। समझ में आया? अभी इधर देखो relations of heart, superior part के अंदर आप क्या क्या देख सकते हो heart का। सुपीरियर में हम लोग क्या देख सकते हैं, एक है हमारा आयोटा को देखेंगे क्योंकि heart के ऊपर से ही आपको आयोटा आएगा, उसके बाद सुपीरियर वेना कावा आएगा, उसके बाद पल्मोनरी आर्टरी, पल्मोनरी ट्रंक और पल्मोनरी वेन्स, ये सब कुछ किधर दिखेंगे, superior part of the heart, ठीक है।
अभी इंफीरियर देखो, इंफीरियर मतलब heart के नीचे देखेंगे तो आपको क्या दिखेगा, डायाफ्राम। एक ऐसा एक पार्ट होगा करके बोलो, उसके ऊपर heart जो है लाई होता है, नहीं तो सिचुएटेड होता है, ठीक है। ये इंफीरियर में आपको दिखेगा हमारा डायाफ्राम। अभी एंटीरियर पार्ट मतलब आगे वाला पार्ट के अंदर क्या क्या दिख रहा है, आपको जस्ट इमेजिन करो, इसको ज़्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं, जस्ट इमेजिन करो, आपको heart में समझ में आ जाएगा। जो आपको एंटीरियर पार्ट के अंदर आपको दिखेगा हमारा एक स्टर्नम दिखेगा, ठीक है, अंडर रिब्स दिखेंगे एंड इंटरकोस्टल मसल्स दिखेंगे, स्टर्नम, रिब्स, इंटरकोस्टल मसल्स दिखेंगे हमारे एंटीरियर पार्ट के अंदर, ठीक है। अब पोस्टीरियर पार्ट के अंदर देखो, देखिए heart के पीछे क्या होगा, हमारा ईसोफेगस होता है, ट्रैकिया होगा, लेफ्ट एंड राइट ब्रोंकस होंगे, डिसेंडिंग एयोटा होगा, inferior vena cava and thoracic vertebras, ये सब कुछ हमारा पोस्टीरियर ऑफ द heart होंगे। अभी लेटरली पता है हमको क्या होता है, लंग्स होता है, ठीक है। ये है heart की रिलेशंस। अब इमेज देख के हम लोग समझेंगे इसको क्या होता है, कैसे होता है, ठीक है। ये देखो बहुत अच्छा इमेज है ना, ठीक है। इमेज के लिए आप तो कमेंट तो करो यार, कुछ तो लाइक तो करो, ठीक है। अभी देखो ये लंग का इमेज देख लो, ये लंग, ये लंग्स का बीच में आपको दिख रहा है इधर क्या है, ये सुपीरियर वेना कावा, ठीक है। ये जो लंग्स है इसके अंदर प्लूरल कैविटी जो है फ्लूइड होता है, ये अभी इसका बीच में हमको दिख रहा है हमारा heart, ठीक है। Heart का ये क्या बोला मैंने, एपेक्स पार्ट किधर सिचुएटेड होता है, डायाफ्राम का नीचे, ठीक है। अभी देखो ये डायाफ्राम जो है ये डिवाइड कर दिया, ठीक है। ये इंफीरियर सरफेस के अंदर क्या है, ये, ये इंफीरियर सरफेस में क्या होगा करके बोला मैंने, डायाफ्राम। जो सुपीरियर सरफेस में आपको aorta, pulmonary trunk, pulmonary veins, superior vena cava, ये सब कुछ आपको सुपीरियर पार्ट में दिखेंगे। इंफीरियर पार्ट में आपको डायाफ्राम दिखेगा, लेटरल पार्ट में आपको लंग्स दिख रहा है, ठीक है। अभी एंटीरियर एंड पोस्टीरियर हम लोग देखेंगे, ठीक है। ये इमेज देखो, ये है हमारा heart, ठीक है। अभी एंटीरियर में क्या दिख रहा है आपको, स्टर्नम, ये है स्टर्नम, ठीक है। ये क्या है, रिब्स है, रिब्स के अंदर क्या है आपको, रिब्स है, रिब्स के अंदर आपको इंटरकोस्टल मसल्स है, ठीक है। तो एंटीरियर पार्ट में क्या क्या दिख रहा है आपको, sternum, intercostal muscles and ribs and cartilage, ठीक है। अब पोस्टीरियर रीजन में देखो, पोस्टीरियर साइड में आपको क्या है, फर्स्ट वन हमारा ईसोफेगस आएगा, दूसरा आयोटा आएगा, नेक्स्ट ट्रैकिया आएगा, वर्टिब्रस आएंगे और ईसोफेगस आएगा, lungs, right bronchus and left bronchus आएंगे, ये सब इंफीरियर वेना कावा आएगा। ये सब कुछ किधर दिख रहा है आपको, हमारा पोस्टीरियर पार्ट के अंदर, ठीक है। ये है रिलेशंस ऑफ heart. अभी हम लोग जा रहे हैं सल्कस ऑफ heart के अंदर। देखो heart सल्कस होता क्या है, पहले सल्कस होता क्या है ये हमको समझना पड़ेगा।
सल्कस ऑफ हार्ट उसको बोलेंगे। सल्कस मतलब क्या है कि एक डिवीजन है, ऊपर डिवीजन नहीं होता है, वहाँ आपको एजेस दिखेंगे, ठीक है, उसको हम बोलेंगे सल्कस। यही सल्कस को हम लोग अनदर नाम है, इसको ग्रूव करके भी बोल सकते हो। क्या है? ग्रूव करके बोल सकते हो। ये क्या है? एक marking the divisions of the between atria and ventricles. ये क्या है कि मार्किंग, मार्किंग दिखाई देगा हमको, जो एट्रियम एंड ventricles के बीच में आपको एक मार्किंग दिखेंगे, उसको हम बोलेंगे ग्रूव और सल्कस। अब ये जो sulcus of heart divided into three types. First one है हमारा एट्रियोवेंट्रिकुलर सल्कस, दूसरा है एंटीरियर इंटरवेंट्रिकुलर सल्कस, तीसरा है पोस्टीरियर इंटरवेंट्रिकुलर सल्कस। पहले हम लोग atria, एट्रियोवेंट्रिकुलर सल्कस के बारे में हम लोग पहले जानेंगे, ठीक है। देखो ये है एट्रियोवेंट्रिकुलर सल्कस। ये एट्रियोवेंट्रिकुलर सल्कस होता क्या है, ये देखो, ये है एट्रियम, ये है वेंट्रिकल, ठीक है। ये एट्रियम एंड वेंट्रिकल के बीच में आपको इधर एक डिप्रेशन दिख रहा है, इसको हम बोलेंगे एट्रियोवेंट्रिकुलर सल्कस, ठीक है। ये क्या कर रहा है? डिवीजन कर रहा है, डिवाइड कर रहा है किसको? atria को एंड वेंट्रिकल को। इसको हम बोलेंगे एट्रियोवेंट्रिकुलर सल्कस, ठीक है। अब इसके अंदर क्या क्या दिखने के लिए मिलेगा, मिलेगा वो कौन कौन से स्ट्रक्चर्स मिलेंगे, एक, एक बार हाँ, देखो, एक बार इधर देखो, ये है हमारा राइट कोरोनरी आर्टरी, ठीक है, एक है राइट कोरोनरी आर्टरी दिखेगा। नेक्स्ट हमारा लेफ्ट, इधर देखो ये लेफ्ट साइड का लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी दिखेगा। दूसरा लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी पीछे चले जाएगा ना, वहाँ फॉर्म करेगा हमारा सर्कमफ्ले-, लेफ्ट सर्कमफ्लेक्स आर्टरी, तो वो भी आपको सर्कमफ्लेक्स आर्टरी भी दिखेगा। दूसरा कोरोनरी साइनस, ये कोरोनरी साइनस किधर होता है, क्या है, इसके बारे में हम लोग बाद में बात करेंगे। तो अभी हम लोग बात कर रहे हैं सल्कस के बारे में। सल्कस मतलब डिवीजन बोलते हैं उसको। ये डिवाइड हुआ तीन पार्ट्स के अंदर। ये है एट्रियोवेंट्रिकुलर सल्कस के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। जो एट्रियोवेंट्रिकुलर मतलब एट्रियम एंड वेंट्रिकल को जो डिवाइड करता है उसको हम बोलेंगे एट्रियोवेंट्रिकुलर सल्कस। इसके अंदर कौन कौन स्ट्रक्चर्स आएंगे? पूरा चार स्ट्रक्चर्स आएंगे। एक है हमारा right coronary artery, left coronary, coronary artery, left circumflex artery, दूसरा कोरोनरी साइनस, ठीक है। ये किधर दिख रहा है? ये डिवीजन के पार्ट के अंदर हमको दिख रहा है, उसको हम बोलेंगे सल्कस, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग जा रहे हैं हमारा एंटीरियर इंटरवेंट्रिकुलर सल्कस के अंदर हम लोग जा रहे हैं, ठीक है। देखो एंटीरियर मतलब आगे, इंटरवेंट्रिकुलर मतलब जो राइट एंड लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में एक सेप्टम होता है ना, उसको हम बोलेंगे वेंट्रिकुलर सेप्टम, ठीक है। ये इंटर मतलब राइट एंड लेफ्ट वेंट्रिकल का बीच में जो होता है ये इंटरवेंट्रिकुलर सल्कस, इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम को हमको दिखेगा, ये डिवाइड करेगा कौन? इंटरवेंट्रिकुलर सल्कस को, किधर? एंटीरियर साइड में, ठीक है। ये है हमारा इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम। देखो इसको हम बोलेंगे इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम। क्यों? ये है राइट वेंट्रिकल, ये है लेफ्ट वेंट्रिकल, ये दोनों को डिवाइड कर रहे हैं हमारा इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम, ठीक है। इधर ही आपको दिखेगा हमारा ये रहा, ये आर्टरी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट आर्टरी है, उसको हम बोलेंगे L A D artery, left anterior descending artery. देखो लेफ्ट साइड से आ रहा है ना, इसलिए और एंटीरियर आगे है ना, डिसेंडिंग नीचे तक जा रहा है, इसलिए हम इसको बोलेंगे लेफ्ट एंटीरियर डिसेंडिंग आर्टरी। अगर यही आर्टरी के अंदर, ठीक है, ये आर्टरी के अंदर अगर प्लैग फॉर्म हो गया, ऐसा एक कोरोनरी आर्टरी का प्लैग फॉर्म हो गया, तो तभी हमको इधर आपको कंडीशन आएगा, यह क्या कंडीशन आएगा आपको, ये बहुत विडोस आर्टरी बोलते हैं इसको, ये इधर ही ज़्यादा तक आपको प्लैग फॉर्म होने के चांस है, वो वहाँ आपको कोरोनरी आर्टरी डिसीज आएंगे, इसलिए आपको सर्जरी एंजियोग्राफी से ठीक हो जा रहा है तो एंजियोग्राफी करेंगे, अगर एंजियोग्राफी से ज़्यादा प्लैक्स दिख रहे हैं तो तभी आपको सी ए बी जी करना पड़ेगा, कोरोनरी आर्टरी बाईपास सर्जरी को सर्जरी करना पड़ेगा, ठीक है। ये है एट्रियो इंटरवेंट्रिकुलर सल्कस के बारे में बात करना है तो इतना ही। क्या क्या स्ट्रक्चर्स है हमको, interventricular septum, L A D and great coronary vein, नहीं तो ग्रेट कार्डियक वेन भी बोल सकता हूँ, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग जा रहे हैं हमारा पोस्टीरियर इंटरवेंट्रिकुलर सल्कस के अंदर। Posterior interventricular sulcus same to same, वहाँ एंटीरियर में है, यहाँ क्या होगा पोस्टीरियर साइड में। ये पोस्टीरियर साइड में आपको दिख रहा है, ये है पोस्टीरियर इंटरवेंट्रिकुलर सल्कस, जो वहाँ right atrium और राइट वेंट्रिक लेफ्ट वेंट्रिकल को जो डिवाइड किया है इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम, वही पोस्टीरियर साइड में आपको पोस्टीरियर इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम बोल सकते हैं इसको। यहाँ आपको डिवाइड करेगा। दूसरा आपको देखने के लिए मिलेगा हमारा मिडिल कार्डियक वेन, किधर, इधर, ये जो वेन है इसको हम बोलते हैं मिडिल कार्डियक वेन करके बोलेंगे, नहीं तो कोरोनरी वेन भी बोल सकते हो, ठीक है। ये है हमारा कोरोन हमारा सल्कस के बारे में बात करना है तो इतना ही। नेक्स्ट अभी हम लोग जा रहे हैं हमारा पेरिकार्डियल साइनस के अंदर, ठीक है। पेरिकार्डियल साइनस होता क्या है, ये कुछ भी नहीं है, एक रिफ्लेक्शन है, लाइन्स ऑफ रिफ्लेक्शन। नॉर्मल हमको दिखता नहीं है, पर हमको इमेजिन करना पड़ेगा कि इधर ऐसा लाइन है, ठीक है। इसका इंपॉर्टेंस क्या है, जब सर्जरी करते समय इसका इंपॉर्टेंस है हमको। फॉर एग्जाम्पल ये देखो, लाइन्स ऑफ रिफ्लेक्शन है, किधर किधर ये रिफ्लेक्शन दिखेंगे हमको, एक विसरल एंड पेराइटल पेरिकार्डियम के अंदर। एक बात समझ लो, फॉर एग्जाम्पल ये आपका heart है, ठीक है, heart का पास क्लोजली एक लेयर है, उसको हम बोलेंगे विसरल लेयर, विसरल लेयर, ठीक है। वही थोड़ा दूर में है, उसको हम बोलेंगे पेराइटल लेयर, थोड़ा दूर में है उसको हम बोलेंगे पेराइटल लेयर, ठीक है। अब इसे देखो, ये जो पेरिकार्डियल साइनस है डिवाइड हुआ पूरा दो पार्ट्स के अंदर। देखिए हमारा ट्रांसवर्स पेरिकार्डियम, दूसरा है हमारा ऑब्लिक्यू पेरिकार्डियम, ठीक है। पहले हम लोग देख रहे हैं ट्रांसवर्स पेरिकार्डियम, एक को क्लिनिकल इंपॉर्टेंस है। जब सर्जरी करते समय एक लाइगेचर को इंसर्ट करेंगे, किधर ऐसे एक लाइगेचर को इंसर्ट करेंगे heart के अंदर, कभी heart ट्रांसप्लांट करते समय नहीं तो कुछ heart के रिलेटेड जो सर्जरी करते समय इसको लाइगेचर को इंसर्ट करेंगे। क्यों? हमारा आयोटा एंड पल्मोनरी ट्रंक को डिवाइड करने के हेल्प करेगा। कौन? ये लाइगेचर। इसे इंपॉर्टेंस है पेरिकार्डियल साइनस को जानने के लिए। यह है हमारा ट्रांसवर्स पेरिकार्डियल साइनस, ठीक है। अब नेक्स्ट हम लोग जा रहे हैं हमारा यही oblique, oblique pericardial sinus. Oblique मतलब क्या है कि मैंने पहले ये ऑब्लिक्यू मतलब ऐसे जाता है, ठीक है। ये देखो ऑब्लिक्यूली जो लाइगेचर का हम लोग इंसर्ट कर रहे हैं, ठीक है, heart को, heart के अंदर, ये इसको हम बोलेंगे पेरिकार्डियल सैक। पेरिकार्डियल सैक के अंदर जाने के लिए ये है, ठीक है। ये है हमारा लाइन्स ऑफ रिफ्लेक्शन के अंदर ऑब्लिक्यू साइनस, ठीक है। ये इंफीरियर से सुपीरियर रीजन में जाएगा, इसलिए हम उसको बोलेंगे ऑब्लिक्यू साइनस, ठीक है। नेक्स्ट अभी anterior surface of the heart देखो, anterior surface of the heart देखो, heart जो है आयोटा, आयोटा डिवाइड हुआ तीन ब्रांचेस के अंदर, एक है brachiocephalic trunk, left common carotid and left subclavian. ये आर्च ऑफ आयोटा है, उसका अंदर, उसके बाद उसका पोस्टीरियर रीजन से डिसेंडिंग आयोटा नीचे तक जाएगा, ठीक है। ये है लिगामेंट ऑफ आर्टेरियोसम, हम लोग पढ़ चुके हैं। ये है left pulmonary artery, left pulmonary veins, ये है ऑरिकल। देखो एट्रियम करके बोलते हैं नॉर्मली, जब पूरा पाउच करके विंकल्ड पाउच होता है उसको हम बोलेंगे ऑरिकल। इसके इंपॉर्टेंस क्या है, इसके अंदर ज़्यादा वॉल्यूम ऑफ ब्लड जो है उसको रखने, फिल करने की हेल्प करेगा, उसको हम बोलेंगे ऑरिकल। जब एक पाउच टाइप स्ट्रक्चर होता है उसको हम बोलेंगे ऑरिकल। नॉर्मली अंदर, अंदर देखेंगे उसको हम बोलेंगे एट्रियम, ठीक है। नेक्स्ट है सर्कमफ्लेक्स आर्टरी, ये किसका ब्रांच है, लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी का। नेक्स्ट लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी, ये है कोरोनरी सल्कस, हम लोग पहले बात कर चुके हैं। ये है left ventricle, left ventricle को कौन बनाएगा, हमारा लेफ्ट बॉर्डर। नेक्स्ट है ग्रेटर कार्डियक वेन। जब मैं कोरोनरी आर्टरीज, कोरोनरी आर्टरीज के बारे में बात करूंगा तभी आपको मैं ये आर्टरीज एंड वेन्स के बारे में अच्छे से समझाऊंगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे एंटीरियर इंटरवेंट्रिकुलर आर्टरी। नेक्स्ट ये है एपेक्स पार्ट, ये जो नीचे पार्ट दिखे उसको हम बोलेंगे एपेक्स पार्ट। ये है इंफीरियर वेना कावा, ये small cardiac vein, right marginal artery, ये right ventricle, anterior cardiac vein, right coronary artery, right atrium, pulmonary trunk, ascending aorta, ये सब कुछ नॉर्मल बेसिक है, आपको ये सब कुछ पता है, इसलिए इसको रिपीट करना नहीं चाह रहा हूँ। नेक्स्ट है ये पोस्टीरियर रीजन में क्या क्या होता है। देखो ये सब कुछ आप जानते हो, मैं एक ही इंपॉर्टेंट पॉइंट बताऊंगा। Right pulmonary veins and left pulmonary veins, पूरा दो दो आया, आखिर हमारा किधर सिचुएटेड होता है, लेफ्ट एट्रियम के अंदर आपको दिखेगा।
क्या दिखेगा, left atrium के अंदर दिखेगा, ठीक है। ये सब कुछ सर्कुलेशन के बारे में हम लोग बाद में आगे हम लोग बात करेंगे, ठीक है। ये है पोस्टीरियर सरफेस ऑफ heart के बारे में। नेक्स्ट हम लोग जा रहे हैं, हमारा मेन पॉइंट है heart का पेरिकार्डियम, ठीक है। किधर जा रहा है अभी हम लोग, पेरिकार्डियम पढ़ने के लिए। पेरिकार्डियम होता क्या है, ये है हमारा एक डबल डबल वॉल्ड सैक है, ठीक है। एक डबल वॉल्ड सैक हम बोलेंगे पेरिकार्डियम। अब ये पेरिकार्डियम का इंपॉर्टेंस क्या है, देखो ये heart को कवर करके रहता है, ठीक है, कितना, एक पेरिकार्डियम करके, ठीक है। ये पेरिकार्डियम के अंदर इंपॉर्टेंस क्या है, पूरा heart को जब ये पेरिकार्डियम का इंपॉर्टेंस ये है, इसके अंदर पेरिकार्डियम के अंदर एक पेरिकार्डियल पेरिकार्डियल कैविटी होता है, ठीक है। ये कैविटी क्या करेगा, जब heart कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन हो रहा है, ठीक है, बीट हो रहा है, तभी ये पेरिकार्डियम क्या करेगा, उसको ऐसा सपोर्ट देगा। जब ये रिलैक्स होगा तभी ये पेरिकार्डियम भी एक्सटेंशन होगा, ठीक है। जब ये कॉन्टैक्ट होगा तब ये पेरिकार्डियम भी कंस्ट्रिक्ट होगा, ठीक है। ये है पेरिकार्डियम का इंपॉर्टेंस। इससे क्या है, कुछ बैक्टीरियल इन्फेक्शन और कुछ भी होने के लिए चांस नहीं है, ये पेरिकार्डियम उसको प्रोटेक्शन करेगा, ठीक है। अभी पेरिकार्डियम जो है ये डिवाइड हुआ पूरे दो पार्ट्स के अंदर, एक है हमारा फाइब्रस पेरिकार्डियम एंड दूसरा सीरस पेरिकार्डियम, ठीक है। अभी ये फाइब्रस पेरिकार्डियम के बारे में पहले हम लोग जानेंगे, ठीक है। ये फाइब्रस पेरिकार्डियम जो है ये पूरा आपको superior vena cava, inferior vena cava, aorta, ठीक है, aorta branches, pulmonary arteries, pulmonary veins, ये सबको कवर करेंगे कौन, हमारा फाइब्रस पेरिकार्डियम। अब फाइब्रस पेरिकार्डियम के बारे में आपको मैं थोड़ा बात बोलना चाहता हूँ। ये जो फाइब्रस पेरिकार्डियम है ना, ये क्या करेगा, पहले ये क्या है कि टफ होता है, बहुत टफ, ठीक है, एंड ये इनएलास्टिक होता है, एक टफ होता है एंड इनएलास्टिक होगा, एंड ये बनता है हमारा डेंस इरेगुलर कनेक्टिव टिश्यू से बनता है, कनेक्टिव टिश्यू से बनता है, ठीक है। इसका इंपॉर्टेंस क्या है, इसका इंपॉर्टेंस ये है, ये प्रोटेक्शन करेगा हमारे heart को, फर्स्ट वन। दूसरा प्रिवेंट करेगा आउट स्ट्रेचिंग को, मतलब heart जो है डायरेक्ट होके स्ट्रेच हो जा रहा है, उसको प्रिवेंट करेगा, preventing over stretching of the heart, over stretching of heart, ठीक है। ये है इसका मेन फंक्शन, किसका, फाइब्रस पेरिकार्डियम को। दूसरा, ये फाइब्रस पेरिकार्डियम क्या करेगा, exactly exactly a very strong and maintains the position of the heart within the middle, within the middle mediastinum. ये मीडियास्टिनम के अंदर हिल नहीं सके, इसलिए एक फाइब्रस पेरिकार्डियम क्या एक अच्छे से उसको पकड़ के रहेगा स्टिफली, ठीक है। यही इंपॉर्टेंस है हमारा फाइब्रस पेरिकार्डियम का, ठीक है। अभी हम लोग जा रहे हैं हमारा सीरस पेरिकार्डियम। ये सीरस पेरिकार्डियम डिवाइड हुआ दो पार्ट्स के अंदर, एक पेराइटल पेरिकार्ड पेराइटल लेयर और दूसरा विसरल लेयर। ये विसरल लेयर को ही हम लोग बोलेंगे एपिकार्डियम।
ठीक है। ये है अभी जो पेराइटल एंड विसरल पेरिकार्डियम के बीच में कैविटी होता है उसको हम बोलेंगे पेरिकार्डियल कैविटी। अब इसके बारे में हम लोग थोड़ा पढ़ेंगे। ये देखो, pericardial cavity is potentially space between the parietal and visceral layer के बीच में स्पेस जो होता है ना, उसके अंदर क्या है आपको small amount of serous fluid दिखेगा, small amount of serous fluid, इसको हम बोलेंगे पेरिकार्डियल कैविटी, पेरिकार्डियल कैविटी करके बोलेंगे, ठीक है। ये क्या है, ये heart को जब बीट करेगा तभी फ्री मूवमेंट देगा, ठीक है, फ्री मूवमेंट करेगा, फ्री मूवमेंट देगा तभी heart इजी से हो सकता है, ये कॉन्ट्रैक्शन एंड डाउन रिलैक्सेशन हो सकता है, ठीक है, सिस्टोलिक एंड डायस्टोलिक फंक्शन होगा। इधर क्या है देखो, ये नॉर्मल heart है, ठीक है, ये नॉर्मल जब heart जो है सीरस पेरिकार्डियम के अंदर जब ऐसा जाएगा तब पेरिकार्डियल कैविटी ऐसा आपको ऐसा फील्ड दिखेगा, ठीक है। और कोई भी बंदा आपको मारा तो डायरेक्ट आपको heart को नहीं लगेगा, क्योंकि ये जो पेरि-, ये पेरिकार्डियम जो है ये शॉक ऑब्जर्वर है, ठीक है, शॉक ऑब्जर्वर। वो शॉक क्या है कि आप वो जो स्ट्रेंथ आपको जो आप दे रहे हो ना, फोर्स दे रहे हो ना, वो उसको ऑब्जर्व कर लेगा, ठीक है। इसलिए हम बोलेंगे इसको पेरिकार्डियल कैविटी, नहीं तो सीरस फ्लूइड। अब इसके अंदर होता क्या है, अब इसके अंदर होता क्या है ये समझना चाहिए हमको। ये जो पेरिकार्डियम जो है ना, अगर कोई भी एक एक्सीडेंट की वजह से, ठीक है, नहीं तो कुछ लगने की वजह से, ट्रामा की वजह से, नहीं तो कुछ क्लिनिकल अबनॉर्मलिटी की वजह से, अगर इस पेरिकार्डियल कैविटी के अंदर, पेरिकार्डियल कैविटी के अंदर अगर ब्लड एक्यूमुलेट हो गया, ठीक है, नहीं तो फ्लूइड एक्यूमुलेट हो गया, नहीं तो पस एक्यूमुलेट हो गया, नहीं तो एयर एक्यूमुलेट हो गया, तो क्या होगा, ये जो है और बल्ज हो जाएगा, पेरिकार्डियल कैविटी जो है और बल्ज हो जाएगा। ये बल्ज होने की वजह से जो heart जो जब रिलैक्स होता है ना, heart, heart अच्छे से रिलैक्स नहीं हो सकता, क्योंकि ये प्रेशर, प्रेशर बनाएगा, ठीक है, ये प्रेशर की वजह से heart जो है रिलैक्स नहीं हो सकता है। अगर heart रिलैक्स नहीं हो रहा है तो तभी क्या होगा, heart का पंपिंग जो है अच्छे से नहीं होगा, तो हमारा heart पूरा बॉडी को हार्ट ब्लड जो अच्छे से नहीं मिलेगा, तभी वो कंडीशन है चेस्ट पेन आपको दिखने के लिए मिलेगा। वही कंडीशन हम बोलेंगे पेरिकार्डाइटिस, नहीं तो हमको हम लोग बोलेंगे उसको न्यूमोथोरैक्स करके बोल सकते हैं, नहीं तो आ, कार्डियक टैम्पोनेड। अगर पेरिकार्डियल कैविटी के अंदर अगर ब्लड एक्यूमुलेट हो गया तो वो कंडीशन हम बोलेंगे कार्डियक टैम्पोनेड। तो हो गया, तो हम लोग क्या कर सकते हैं एज ए डॉक्टर, हमको करना क्या है, तभी हमको पेरिकार्डियोसेंटेसिस करना है। पेरिकार्डियोसेंटेसिस होता क्या है ये अभी हम लोग देखेंगे। देखो पेरिकार्डियोसेंटेसिस वो होता है जब कार्डियक टैम्पोनेड हुआ तो हमारा जो heart के अंदर ब्लड एक्यूमुलेट हो गया, पेरिकार्ड जो पेरिकार्डियम के अंदर ब्लड एक्यूमुलेट होने की वजह से हमको करना क्या है, एक ड्रेन कर देना, ब्लड जो है बाहर निकाल देना है। वो कैसे निकालेंगे, वो हम लोग निकालेंगे पेरिकार्डियोसेंटेसिस। एक बार ये इमेज देखो, ये पेरिकार्डियोसेंटेसिस क्या है, एक निडल को इंसर्ट करेंगे लेफ्ट इंफ्रास्टर्नल एंगल को, लेफ्ट लेफ्ट इंफ्रा नीचे, स्टर्नल स्टर्नम का नीचे वो जो एंगल होता है उसके अंदर आपको injection sixteen to eighteen gauge needle को इंसर्ट करेंगे। इंसर्ट करके आप वो प्लंगर को पीछे खींचेंगे, तभी ऑटोमेटिक जो ब्लड जो है वो ड्रेन हो जाएगा, ठीक है। ये जब करेंगे जब इमरजेंसी सिचुएशन के अंदर जब पेशेंट ट्रामा एक्सीडेंट होके पूरा जो heart का जो सिचुएशन बहुत डेंजरस है, ठीक है, लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन है, तभी पेरिकार्डियोसेंटेसिस करके हम लोग ब्लड को ड्रेन कर देंगे। Through out the cardiac notch होता है, किधर मैंने ये जो लेफ्ट लंग होता है इधर क्या होता है, एक नॉच ऐसा होगा करके बोला, ये, ये नॉच को हम बोलेंगे कार्डियक नॉच, ठीक है। उसके अंदर करके हम लोग फ्लूइड को रिमूव कर देंगे, ठीक है। वो कंडीशन उसको हम बोलेंगे पेरिकार्डियोसेंटेसिस, ठीक है। अभी हम लोग जा रहे हैं लेयर्स ऑफ heart के अंदर, heart की लेयर्स अब हम लोग पढ़ने वाले हैं, ठीक है। The walls of heart पूरा तीन लेयर्स होते हैं। उससे पहले क्या क्या दिखेगा हमको, पहले एडिपोज टिश्यू दिखेगा, उसके बाद आपको फाइब्रस पेरिकार्डियम दिखेगा, उसके बाद आपको parietal pericardium and visceral pericardium दिखेगा। उसके बाद आपको स्टेप बाय स्टेप तीन लेयर्स आएंगे, एक है हमारा एपिकार्डियम, दूसरा है हमारा मायोकार्डियम, नेक्स्ट है हमारा एंडोकार्डियम, ठीक है। जो आपको ये parietal layer and visceral layer का बीच में ही आपको कैविटी दिखेगा, उसको हम बोलते हैं पेरिकार्डियल कैविटी, ठीक है, ये कैविटी को, ठीक है। ये है हमारा तीन लेयर्स। अब एक एक लेयर को हम लोग थोड़ा डीप में पढ़ेंगे। फर्स्ट वन है हमारा एपिकार्डियम। एपिकार्डियम जो है ये ट्रांसपेरेंट आउटर लेयर है, किसका, ये तीन ट्रांसपेरेंट आउटर लेयर है किसका, heart वाल्व का। दूसरा ये बनता है हमारा मीसोथीलियम, मीसोथीलियम से। मीसोथीलियम कौन सी सेल्स से बनता है, सिंपल स्क्वामस सेल्स से बनता है, ठीक है। ये किधर है, पूरा मीसोथीलियम से बनता है, सिंपल स्क्वामस एपिथेलियम। किधर, हमारा एपिकार्डियम जो है वो, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा मायोकार्डियम के बारे में। देखो एपिकार्डियम और एंडोमाइस, एंडोमाइसियम, एंडोकार्डियम के बारे में उतना ज़्यादा बात करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारा मेन इंपॉर्टेंट है हमारा मायोकार्डियम, क्योंकि मायोकार्डियम जो है ये मसल फाइबर है, दूसरा ये रैप्ड होता है, ठीक है, bundle with connective tissue. Wrapped मतलब क्या होता है, एक के बाद एक के बाद वो क्या है, रैपिंग होता है, उसको हम बोलेंगे रैप्ड बंडल कनेक्टिव टिश्यू है। इसके अंदर एक सीट्स कंपोज होता है, वो है एक है एंडोमाइसियम एंड पेरीमाइसियम। ये एंडोमाइसियम पेरीमाइसियम दोनों मिलके हमको ये बंडल जो है हमको फॉर्म करता है, ठीक है। ये कार्डियक मसल जो है ये ऑर्गेनाइज्ड होगा। दूसरा ये है स्फिल एंड डायगोनली। देखो इसको हम बोलते हैं स्फिल, ठीक है। डायगोनली जो है ऊपर जा रहा है, ये है डायगोनली। ऐसा आपको heart का मसल जो है सिचुएटेड होता है, ठीक है। एक स्फिल एंड डायगोनली एंड रैप्ड होता है, इसलिए मायोकार्डियम जो है बहुत थिक एंड टफ होता है, ठीक है। ये बहुत स्ट्रांग होगा एंड हेल्प करेगा हमारा पंपिंग एक्शन को। जब heart का पंपिंग एक्शन होता है ना तभी हेल्प करेगा कौन, ये मसल। इसलिए मायोकार्डियम मसल बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट अभी हम लोग जा रहे हैं जो है पेरिकार्डियम मायोकार्डियम बात करने के लिए उतना ज़्यादा नहीं है, ठीक है। लाइक बेसिक क्या है ये वो आपको पता है, इसलिए मैं इसको पास नहीं जा रहा हूँ। अभी देखो चैम्बर्स ऑफ heart, heart के अंदर पूरा दो चैम्बर्स होंगे, एक है हमारा एक एट्रियल चैम्बर्स और दूसरा ventricular chamber. Atrial chamber like right atrium and left atrium, ventricular chamber left atrium and left ventricle, ठीक है। ये है हमारा चैम्बर्स। देखो ये है हमारा राइट एट्रियम। राइट एट्रियम के अंदर पूरा कितना ओपनिंग है हमारा, एक है एक सुपीरियर वेना कावा का, एक इंफीरियर वेना कावा का, एक इधर नीचे एक होता है, वो हम लोग बाद में देखेंगे। इधर एक होता है, उसको हम बोलेंगे कोरोनरी साइनस, कोरोनरी साइनस। उसके इंपॉर्टेंस क्या है मैं बाद में बताऊंगा, ठीक है। ये है फोसा ओवालिस। ये फोसा ओवालिस क्या है कि जब एट्रियम फॉर्म होता है ना, एट्रियल, एट्रियल सेप्टम फॉर्म होता है ना, तभी इसका इंपॉर्टेंस है। जब हम लोग एम्ब्रियोलॉजी पढ़ेंगे तभी मैं उसको इसको अच्छा समझाऊंगा। ये फोसा ओवालिस एक पार्ट है करके इसे नॉर्मली समझ लेना, ठीक है। ये है चैम्बर्स ऑफ heart. देखो ये चैम्बर्स के अंदर heart के अंदर क्या देखना है आपको, इंपॉर्टेंस क्या है। एक है राइट एट्रियम राइट वेंट्रिकुलर, ये वेंट्रिकल है, वेंट्रिकल से डायरेक्ट आपको पल्मोनरी ट्रंक आ गया, ठीक है। ये है right left atrium and left ventricular, इधर से आपको डायरेक्ट हमारा आयोटा आ गया, ठीक है। ये इंपॉर्टेंस है, ठीक है। अभी पहले हम लोग देख रहे हैं हमारा ओनली एक ही राइट एट्रियम को ही पढ़ेंगे, ठीक है, ओनली राइट एट्रियम को। देखो मैंने पहले ही बोल चुका हूँ राइट एट्रियम स्ट्रक्चर देखो, इसको हम बोलते हैं राइट एट्रियम, ठीक है। इसके अंदर क्या है, ये ब्लड को रिसीव करेगा किधर से, थ्री वेन से। एक है हमारा superior vena cava, inferior vena cava and coronary sinus, ठीक है। ये राइट एट्रियम कैसे होता है, टू टू थ्री मिलीमीटर होता है। दूसरा zero point zero eight to zero point twelve inches आपको दिखेगा, ये और थिकनेस होता है इसका, ठीक है, ये थिक होगा। दूसरा ये पोस्टीरियर वॉल जो है ये बहुत स्मूथ होगा। ये राइट एट्रियम को पोस्टीरियर वॉल जो है ना वो क्या होगा, बहुत स्मूथ होगा। दूसरा एंटीरियर वॉल जो है तो रफ होगा, रफ मस्कुलर रिजेस, वो मैं इमेज में दिखाऊंगा आपको। एंटीरियर पार्ट क्या है, बहुत रिज होता है, यह है मस्कुलर होता है, उसको ही हम बोलेंगे पेक्टिनेट मसल्स। इसके इंपॉर्टेंस क्या है आपके इमेज, इमेज में समझाऊंगा। पेक्टिनेट मसल्स करके इसको बोलेंगे, ठीक है।
अभी ये प्रोमिनेंट फीचर है किसका, ओवल डिप्रेशन, जो एट्रियल सेप्टम फॉर्म करता है ना, वो हो, वो है, उसको हम बोलते हैं ओवल डिप्रेशन। ओवल मतलब कोई क्या है कि सर्कल शेप में, वो डिप्रेशन का हम बोलेंगे फोसा ओवालिस, फोसा ओवालिस। देख अगर ये फोसा ओवालिस अच्छे से क्लोज नहीं हुआ तो वही कंडीशन का हम बोलेंगे एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट, जो कंजेनिटल है, जो बच्चे के अंदर हम लोग देखते हैं उसको हम बोलेंगे एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट, अगर ये फोसा ओवालिस क्लोज नहीं होगा तो, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा राइट एट्रियम का राइट वेंट्रिकल के अटैच्ड एक कस, एक कस्पिड होता है, उसको हम बोलेंगे ट्राइकस्पिड कस्प, ठीक है। ये वाल्व होता है, उसको हम बोलेंगे tricuspid valve. इसका अंदर थ्री लीफ लेट्स होंगे और उसको हम लोग कस्प करके बोलेंगे, ठीक है। अभी एक बार इमेज देख लो, ये है राइट एट्रियम का। राइट एट्रियम का अंदर देखेंगे तो आपको देखो ये है, ये ओपनिंग मैंने बोला फोसा ओवालिस, अगर अच्छे से क्लोज नहीं हुआ तो एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट। ये है पेक्टिनेट मसल। ये पेक्टिनेट मसल का क्या है, ये रिजेस, रिजेस होने की वजह से जो हार्डनिंग होता है ना, ये हार्डनिंग का इंपॉर्टेंस क्या है, हेल्प करेगा पूरा ब्लड को, ठीक है, ब्लड को ऐसे कंस्ट्रक्ट कॉन्टैक्ट करने के हेल्प करेगा, ठीक है। जब पंप करेगा पूरा ब्लड वहाँ किधर भी रुकने के, रुकने के चांस नहीं होता है, क्योंकि वो रिज होने की वजह से पूरा ब्लड को एक ही बार बाहर फेंकता है, ठीक है। लाइक राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल के अंदर धक्का देता है, ये रिजेस के इंपॉर्टेंस ये है, ठीक है। ये वाल्व है इंफीरियर वेना कावा, देखो अभी ये आ गया, देखो कोरोनरी साइनस, ये कोरोनरी साइनस है, इसको बोलेंगे। ये किधर से आ रहा है, heart को। देखो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एक बात समझ लेना, हमारा heart जो है सब बॉडी को ब्लड दे रहा है, ठीक है। heart को कौन ब्लड देगा, heart को कौन ब्लड प्रोवाइड करेगा, वो ब्लड प्रोवाइड करेंगे हमारा कोरोनरी, कोरोनरी आर्टरीज। ये कोरोनरी आर्टरीज किधर होता है मैं आपको बाद में समझाऊंगा, ठीक है। अब ओनली कोरोनरी साइनस होता क्या है, इधर क्यों है ये समझ लो। जो कोरोनरी आर्टरी से जो heart, heart जो है पंपिंग करने के लिए ब्लड जो है ऑक्सीजन लिया टिश्यू से, जो heart जो है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को छोड़ा, वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है हमारा कोरोनरी साइनस से, ठीक है। अभी देखो पूरा बॉडी के अंदर सिस्टमिक सर्कुलेशन का पूरा बॉडी के अंदर सुपीरियर वेना कावा हेड से, इंफीरियर वेना कावा पूरा लोअर बॉडी रीजन से, ऑर्गन से, सिस्टम से जो ब्लड आ रहा है ना, वो आपको राइट एट्रियम के अंदर आ रहा है, ठीक है, through superior vena cava and inferior vena cava. जो कोर-, जो heart को जो कोरोनरी सर्कुलेशन जो हुआ, जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो आता है वो हमारा कोरोनरी साइनस से आता है, इस ए हिस्से कोरोनरी साइनस से। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, इधर से आता है, इसलिए ये राइट एट्रियम के बारे में बात करना है तो इतना ही। नेक्स्ट है हमारा, ये देखो अब इंपॉर्टेंस क्या है, ये आ गया हमारा एक कस्प जो है, कस्प से अटैच होता है हमारा tricuspid valve, वो कनेक्टेड होता है एक टेंडन लाइक स्ट्रक्चर से। वो टेंडन क्या होता है उसको हम बोलते हैं कार्डियक टेंडनिंग। अभी देखो ये कौन शेप में दिख रहा है आपको, कौन पैपिलरी मसल, ठीक है, कौन सी शेप में, कौन शेप, कौन शेप, हाँ ये रहा कौन शेप।
ये कौन से में दिखता है, इसको हम बोलेंगे ट्रैबेक्युलाई कार्निया, ठीक है। ये है पेपिलरी मसल है, ये अटैच होता है कार्डाई टेंडिनाई से, किससे, किसको, कस्प, कस्प को, कौन सी कस्प, ट्राइकस्पिड कस्प, ठीक है। वो अटैच होगा जब ये जो ब्लड पंपिंग होता है ना, वाल्व्स ओपन एंड क्लोज होता है ना, ये पेपिलरी मसल से खींचता है, खींचते समय वो ट्राइकस्पिड ओपनिंग होगा, बाद में क्लोज हो जाएगा। ये इसका इंपॉर्टेंस है, ठीक है। Next right ventricle, right ventricle के अंदर जानना है तो ये 4.4 टू 5 मिलीमीटर होता है, ठीक है। 0.16 टू 0.2 इंचेस दिखेगा। ये कंटेन होगा सीरीज ऑफ रिजेस, ठीक है, बहुत सारे रिजेस दिखेंगे। ये बंडल्स फॉर्म करेगा, कार्डियक मसल फाइबर्स को फॉर्म करेंगे, उसको हम बोलेंगे ट्रेबेकुलर कार्निया। ये हेल्प करेगा हार्ट कंडक्शन होने के लिए, जब हार्ट कंडक्शन होगा ब्लड पंपिंग होगा, ठीक है। हार्ट कंडक्शन होने के लिए हेल्प करेगा हमारा ये ट्रेबेकुलर कार्निया। नेक्स्ट, ये राइट, राइट वेंट्रिकल का क्या है, left ventricle and right ventricle, ठीक है, बीच में एक सेप्टम फॉर्म होगा, उसको ही हम बोलेंगे इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम। ये ब्लड पास करेगा किधर से, right atrium right ventricular through tricuspid valve. उसके बाद ये राइट वेंट्रिकल से डायरेक्ट आपको जाएगा हमारा पल्मोनरी ट्रंक के अंदर, वही हम वो पल्मोनरी सेमी लूनर वाल्व्स करके बोलेंगे, उसके जरिए आपको वो अंदर जाएगा, किधर, लंग्स को ऑक्सीजन, लंग्स के अंदर जाएगा ऑक्सीजनेशन ब्लड करने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट राइट वेंट्रिकल, ये राइट वेंट्रिकल की इमेज देख लो, ये है कार्डी टेंडनाई, इसको जो टेंडन्स बोलेंगे उसको हम बोलेंगे कार्डी टेंडनाई, जो नीचे मसल है उसको हम बोलेंगे पेपिलरी मसल, ठीक है। अभी इधर जो छोटे छोटे रिजेस दिख रहे हैं ना, ये रहा जो रिजेस, ये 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 ये, उसको हम बोलेंगे ट्रेबेकुलर कार्निया। इसके इंपॉर्टेंस क्या है, हार्ट का कंडक्शन करने के हेल्प करेगा, फॉर कंडक्शन पर्पस, कंडक्शन करने के लिए हेल्प करेगा, ठीक है। ये है right ventricle. Next left atrium, left atrium देखो, लेफ्ट एट्रियम जो है right atrium left atrium same thick होता है, ठीक है, सेम थिकनेस। राइट एट्रियम ये जो है ज़्यादा तक आपको हार्ट के बेस को फॉर्म करेगा, हार्ट की बेस को फॉर्म करेगा। इसके अंदर जो लेफ्ट एट्रियम के अंदर आपका आएगा पूरा फोर पल्मोनरी वेन्स, दो है राइट पल्मोनरी वेन्स, दो है लेफ्ट पल्मोनरी वेन्स, ये चार आके हमको अटैच होगा हमारा लेफ्ट एट्रियम को। ये लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में एक वाल्व होता है, उसको हम बोलेंगे मिट्रल वाल्व, उसको ये हम लोग बोल सकते हैं bicuspid valve, bicuspid valve. और उसका अनदर नाम है लेफ्ट एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल्व भी हम लोग जो मिट्रल वाल्व और tricuspid वाल्व को हम लोग बोल सकते हैं, ठीक है। अब एक बार लेफ्ट वेंट्रिकल देखो, लेफ्ट एट्रियम देखो, ये लेफ्ट एट्रियम के अंदर एक आपको ओपनिंग दिख रहा है ना, ये है वाल्व ऑफ फोरामेन। मैंने क्या बोला, इसका इंपॉर्टेंस क्या है, जब बे-, बेबी जो है जब डेवलप होता है तब ब्लड का क्या है, इधर एट्रियो एट्रियम जो फॉर्म होने से पहले आपको इधर एक, एक एट्रियम, पूरे एट्रियम होता है, ठीक है। उसके अंदर बीच में एक सेप्टम फॉर्म होगा, उसको हम बोलेंगे एट्रियल सेप्टम, ठीक है। वो एट्रियल सेप्टम बनता है किधर से, फोरामेन ओवल, ओवल जो है उससे बनता है। उसके बाद वहाँ एक सर्किल बनेगा, उसको हम बोलते हैं फोरामेन ओवल। ये फोरामेन ओवल इसका इंपॉर्टेंस क्या है, अगर ये क्लोज नहीं हुआ तो आप बेबी का नाम देख सकते हैं एट्रियल सेप-, एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट हमको देखने के चांस है, ठीक है। ये रहा, ये है पल्मोनरी वेन्स, ठीक है, किधर से आ रहा है, लंग्स से आ रहा है, ठीक है। ये है लेफ्ट एट्रियम के बारे में। अभी हम लोग जा रहे हैं हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल को जानने के लिए। लेफ्ट वेंट्रिकल जो है ये पूरा क्या है, टेन टू फिफ्टीन मिलीमीटर्स होता है, ठीक है, मतलब थिक होता है, zero point six, zero point four to zero point six inches होगा। ये है आपको जो लेफ्ट वेंट्रिकल जो है आपको फॉर्म करेगा, हमारे हार्ट की एपेक्स को फॉर्म करता है, एपेक्स ऑफ हार्ट को फॉर्म करता है। दूसरा, the remainder of blood passes into, जो रिमेनिंग ब्लड जो होता है वो हमारा आयोटा के अंदर जाएगा, ठीक है। दूसरा, ये जो लेफ्ट एट्रियम है, लेफ्ट वेंट्रिकल जो है बहुत थिक है, क्यों, इसके इंपॉर्टेंट क्यों है, इतना थिक होने का क्या चांस, क्या ज़रूरत है, ठीक है। ये लेफ्ट वेंट्रिकल जो है थिक होने की वजह से ये लेफ्ट वेंट्रिकल जोर से पुश करेगा किसको, ब्लड को। जब ब्लड को पुश करेगा वो through ascending aorta and descending aorta से पूरा बॉडी को, सिस्टम्स को जाना है, ठीक है। एब्डोमिनल आयोटा से पूरा इलियक आर्टरीज तक, पूरा हर लेग्स तक जाना है। उधर तक ब्लड को पुश कौन कर रहे हैं, हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल, इसलिए इतना थिक होने के थिक होता है, ठीक है। जब थिक होने की वजह से ब्लड जो है तेज़ी से पंप होता है, पुश होता है, ठीक है। नेक्स्ट देखो, ये है डिसेंडिंग आयोटा। डिसेंडिंग आयोटा से आपको थोरेसिक आयोटा एंड एब्डोमिनल आयोटा आपको दिखेगा। Next branches of aorta, arch of aorta जो है वो डिसेंडिंग आयोटा पूरा बॉडी को ब्लड जो है पास करेगा, ठीक है। अभी हम लोग देख रहे हैं comparison of right atrium and right, right atrium and left atrium comparison. देखिए पहले राइट एट्रियम देखो, राइट एट्रियम से मैंने पहले बोला वो ब्लड जो है वीनस ब्लड जो है रिसीव करेगा, किससे, सुपीरियर वेना कावा से, इंफीरियर वेना कावा से, दूसरा कोरोनरी साइनस से जो है राइट एट्रियम को ब्लड आएगा। दूसरा blood pushes blood right ventricle through tricuspid valve, tricuspid valve से राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल के अंदर ब्लड जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है ये जो है आपको राइट बॉर्डर जो है आपको स्टर्नोकोस्टल को फॉर्म करेगा। दूसरा ये हार्ट की बेस को फॉर्म करता है, कौन, राइट एट्रियम का इंपॉर्टेंस। ये तीन पॉइंट है, एक है वेनस ब्लड को कलेक्ट करेगा, दूसरा ये है हमारा पूरा tricuspid वाल्व से आपको राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल के अंदर जाएगा, तीसरा ये है हार्ट की बेस को फॉर्म करेगा स्टर्नोकोस्टल एरिया से, ठीक है। नेक्स्ट लेफ्ट एट्रियम देखो, लेफ्ट एट्रियम जो है ऑक्सीजनेटेड ब्लड को रिसीव करेगा, किससे, पल्मोनरी वेन से जो है आर्टेरियल ब्लड को कलेक्ट करेगा। दूसरा लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर जाने के लिए आपको एक वाल्व की ज़रूरत है, वो है हमारा bicuspid valve, ठीक है। बाई मतलब दो, cusp, leaflet structures and valve, ठीक है। ये जो है लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर जाने के लिए आपको एक वाल्व है, उसको हम बोलेंगे bicuspid valve, नहीं तो मिट्रल वाल्व। ये है heart बेस को फॉर्म करेगा, major part of heart base को फॉर्म करेगा, heart बेस को फॉर्म करेगा, ठीक है। अभी है हमारा comparison of right ventricle and left ventricle. Right ventricle जो है तीन होता है, हम, हम जानते हैं। ये ब्लड जो है directly pulmonary circulation means only lungs को ट्रांसपोर्ट करेगा। दूसरा एक कंटेन होगा पूरा थ्री पेपिलरी मसल्स। एक बात समझ लो, थ्री पेपिलरी मसल्स है क्यों? Tricuspid valve है इसलिए। वो ट्राइकस्प जो है डायरेक्ट आपको कार्डियक टेंडिना से पेपिलरी मसल को अटैच होगा, वो भी तीन पेपिलरी मसल्स को, ठीक है। इसलिए ट्राइकस्पिड नहीं तो ट्राइकस्प नहीं तो ये राइट वेंट्रिकल कंटेन्स होगा थ्री पेपिलरी मसल्स से मसल को, ठीक है। नेक्स्ट कैविटी जो है क्रिसेंट्रिक होता है। क्रिसेंट्रिक मतलब कुछ इसी टाइप का होगा, उसको हम बोलते हैं क्रिसेंट्रिक। दूसरा एक कंटेंट्स होगा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, सही है ना। राइट वेंट्रिकल जो है आपको डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ही होगा, उसके बाद वो ऑक्सीजनेशन के लिए लंग्स के अंदर भेजेगा ना, इसलिए। चतवा है हमारा ये है स्टर्नोकॉस्टल सरफेस को फॉर्म करेगा, ठीक है। अब लेफ्ट वेंट्रिकल देखो, लेफ्ट वेंट्रिकल देखो, ये लेफ्ट वेंट्रिकल क्या है, ये थिक होता है बहुत, ठीक है, थिक। दूसरा ये ब्लड जो है एंटायर बॉडी को ब्लड सर्कुलेशन करेगा, प्रोवाइड करेगा, एक्सेप्ट, एक्सेप्ट लंग्स को। ये कंटेंट्स होगा टू पॉपुलर मसल्स कंटेंट होंगे, क्यों? बाइकस्पिड मतलब दो कस्प्स हो, ठीक है। इसलिए ये क्या है कि मिट्रल वाल्व जो है दो ही कस्प होता है, इसलिए इसका अंदर दो पॉपुलर मसल्स हमको दिखेगा, ठीक है। नेक्स्ट है कैविटी जो है सर्कुलर शेप में होता है, सर्कुलर, ठीक है। दूसरा ये है कंटेंट्स होगा ऑक्सीजनेटेड ब्लड एंड ये हमारा डायफ्रामेटिक सरफेस को फॉर्म करेगा, ठीक है। अभी heart की वाल्व्स देखेंगे, ठीक है, heart की वाल्व्स को देखो, ये है heart की वाल्व्स है। ये नॉर्मली heart को मैंने ऐसे कट किया, ठीक है, एरिया ये जो मैंने ऐसे कट किया था, कट करके मैंने आपको ये इमेज में दिखाया। ये है हमारा bicuspid valve, ये है tricuspid valve. क्यों? ये ट्राई तीन कस्प है, ये दो कस्प है। ये देखो, ये है हमारा एओर्टिक वाल्व, ये है पल्मोनिक वाल्व। एक बात समझ लो, tricuspid, aortic valve, pulmonic valve, ये तीनों के अंदर तीन कस्प होंगे, ठीक है। वो एंटीरियर, पोस्टीरियर, लेटरल ऐसे कस्प होंगे, वो हम लोग बाद में बात करेंगे। ओनली लेफ्ट साइड में आपको ओनली एक ही दो वाल्व दिखेंगे, वो दो कस्प दिखेंगे, वो ही bicuspid valve है, ठीक है। अब ये है हमारा रियल heart के अंदर कैसे होता है, ये देखो, ये है हमारा ये है tricuspid valve, ये है bicuspid valve, ये है हमारा एओर्टिक पल्मोनिक वाल्व, ये है, ये पल्मोनिक वाल्व है, ये एओर्टिक वाल्व है, ठीक है। जब वाल्व ओपन होगा इस टाइप का दिखेगा, क्लोज होगा इस टाइप का दिखेगा, ठीक है। ओपन होगा तो इस टाइप का ओपन होगा, ठीक है। अभी एक ये इमेज देखो, वाल्व जब ओपन होगा कैसे दिखेगा, जब क्लोज होगा कैसे दिखेगा, ये देख लो। वाल्व जब अगर ये एग्जाम्पल bicuspid valve है, ठीक है, bicuspid होता है वाल्व किधर होता है, left साइड में, left atrium left ventricle के बीच में होगा, ठीक है। ये bicuspid valve open हो रहा है, ओपन होगा तो इस टाइप का दिखेगा। अगर क्लोज हो रहा है, क्लोज हो रहा है तो इस टाइप का बल्जिंग दिखेगा ऊपर, ठीक है। अब एक क्लिनिकल इंपॉर्टेंस बता रहा हूँ, देखो अगर, अगर डिस्ट्रो, डिस्ट्रोफिक कैल्सिफिकेशन का एक कंडीशन है, डिस्ट्रोफिक कैल्सिफिकेशन, ठीक है, इसके अंदर होता क्या है, कैल्शियम जो है एक्यूमुलेट हो जाएगा किधर, कस्प का अंदर, इसका अंदर कैल्शियम एक्यूमुलेट हो जाएगा, ठीक है। हो जाने की वजह से आपकी कंडीशन आएगा, उसको हम बोलेंगे एओर्टिक स्टीनोसिस, नैरो हो जाता है, ठीक है। वाल्व जो है अच्छे से नहीं खुलेगा, अगर अच्छे से नहीं खुल रहे हैं तो प्रॉब्लम क्या होगा, ब्लड अच्छे से पंप नहीं होगा, तो वो कंडीशन को हम बोलेंगे एओर्टिक स्टीनोसिस। दूसरा एओर्टिक स्टीनोसिस होता क्यों है, क्योंकि कैल्शियम जो कस्प के अंदर कैल्शियम एक्यूमुलेशन हो जाने की वजह से, ठीक है। ये है, एक बार इमेज देख लो, ये हमारा पेपिलरी मसल्स है, ये है हमारा कार्निया ट्यूबरकुलाई, ये है मिट्रल वाल्व, दो ही कस्प है, एक दो, इसलिए। दूसरा ये है मिट्रल वाल्व, एंटीरियर वाल्व है, ये पेपिलरी मसल्स है, पोस्टीरियर पेपिलरी मसल्स है, ठीक है। ये है हमारा वाल्व्स के बारे में बात करना है। तो नेक्स्ट अभी हम लोग जा रहे हैं लास्ट टॉपिक हमारा circulation of heart. First artery, arterial supply of heart देख रहे हैं, ठीक है। Blood supply to the myocardium it provides, दो ब्रांचेस होंगे हमारा, वो है right and left coronary arteries. ये कोरोनरी आर्टरीज होता है किधर है, देखो end of arch of aorta है ना, इधर के असेंडिंग आयोटा स्टार्ट होने से पहले इधर दो आर्टरीज दिख रहे हैं ना, ये है लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी, ये है हमारा राइट कोरोनरी आर्टरी, ठीक है। अभी ये left coronary artery right coronary artery कभी फिल होगा, ब्लड उसके अंदर कब जाएगा, जब डायस्टोल होगा, जब heart रिलैक्स होगा तभी, तभी ब्लड जो है आपको heart के अंदर थ्रू कोरोनरी आर्टरीज के अंदर जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपका आया हमारा असेंडिंग आयोटा, इधर से आपको तीन ब्रांचेस होंगे, एक है ब्रेकियोसेफेलिक आर्टरी, दूसरा है left common carotid artery, next है हमारा लेफ्ट सबक्लेवियन आर्टरी। अभी जो ब्रेकियोसेफेलिक आर्टरी जो है ये आपको फॉर्म करेगा राइट सबक्लेवियन आर्टरी, दूसरा राइट कॉमन कैरोटिड आर्टरी को फॉर्म करेंगे। उसके बाद आपका आर्च ऑफ आयोटा आएगा, उसके बाद आपको नीचे तक आएंगे तो आपका आ जाएगा हमारा डिसेंडिंग आयोटा, ठीक है। ये descending aorta and pulmonary artery, artery के बीच में एक होता है, उसको हम बोलेंगे लिगामेंटम आर्टेरियोसम। इसके बारे में पहले वीडियो में बहुत बात कर चुका हूँ, इसलिए फिर से रिपीट नहीं कर रहा हूँ, ठीक है।
अब ये देखो, आर्टरीज जो है असेंडिंग आयोटा से नीचे तक जा रहे हैं, ये डिसेंडिंग आयोटा, डिसेंडिंग आयोटा से थोरेसिक आयोटा आएगा, थोरेसिक आयोटा से एब्डोमिनल आयोटा आएगा, उसके बाद डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। ये बात मैंने पहले ही आपको ऑलरेडी बोल चुका हूँ। ये ड्यूरिंग डायस्टोल, डायस्टोल मतलब जब रिलैक्स होता है heart तभी ब्लड फ्लो जो है एंटर होता है हमारे कोरोनरी आर्टरीज के अंदर, ठीक है। अभी एक कोरोनरी आर्टरीज का ब्रांचेस डिवीजन कैसे होता है ये अब हम भी हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। देखो left ventricle through aortic valve, aortic semilunar valve से आपको ब्लड जो है ब्लड एंटर हुआ हमारा आयोटा के अंदर। आयोटा के पास आपको दो आर्टरीज होंगे करके बोला था ना, एक है हमारा right left, right coronary artery, left coronary artery. पहले भी हम लोग बात कर रहे हैं राइट कोरोनरी आर्टरी के बारे में। ये राइट कोरोनरी आर्टरी जो है वो डिवाइड हुआ दो पार्ट्स के अंदर, एक right marginal artery, marginal artery इसलिए बोलते हैं वो डायरेक्टली आपको नीचे तक आ गया, इसलिए हम उसको बोलेंगे मार्जिनल आर्टरी, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा post interventricular artery, coronary artery, ठीक है। अभी राइट मार्जिनल आर्टरी जो है वो मायोकार्डियम को ब्लड प्रोवाइड करेगा। उसके बाद वहाँ से आपको एक वेन आएगा, उसको हम बोलेंगे स्मॉल कार्डियक वेन और कोरोनरी वेन करके भी बोल सकते हो, ठीक है। अभी ये पोस्टीरियर इंटरवेंट्रिकुलर आर्टरी जो है, कोरोनरी आर्टरी जो है, वो आपको मायोकार्डियम को, heart को ब्लड प्रोवाइड करेगा। उसके बाद आप ये जो आर्टरी जो है आपको मिडिल कार्डियक वेन के अंदर जाएगा, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है वो मिडिल कार्डियक वेन के अंदर जाएगा। उसके बाद किधर जाएगा वो मैं, मैं आपको बाद में बताऊंगा, ठीक है। अभी हम लोग बात कर रहे हैं ये है राइट कोरोनरी आर्टरी के बारे में। पहले आयोटा के अंदर ब्लड आया, आयोटा से आपका right coronary artery left coronary artery के अंदर ब्लड गया। पहले अभी हम लोग बात कर राइट कोरोनरी आर्टरी के बारे में। राइट कोरोनरी आर्टरी जो है डिवाइड हुआ दो ब्रांचेस के अंदर, एक है हमारा राइट मार्जिनल कोरोनरी आर्टरी, दूसरा है पोस्ट इंटरवेंट्रिकुलर कोरोनरी आर्टरी। जो राइट मार्जिनल कोरोनरी आर्टरी जो है वो आपको डायरेक्ट किधर जा रहे हैं, heart को मायोकार्डियम के दे रहे हैं, ब्लड प्रोवाइड कर रहे हैं। उसके बाद वहाँ से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है ये है स्मॉल कोरोनरी वेन के अंदर जाएगा। उसके बाद आपको कोरोनरी साइनस के अंदर जाएगा, ठीक है। अभी <clears throat> पोस्टीरियर इंटरवेंट्रिकुलर कोरोनरी आर्टरी जो है वो मायोकार्डियम का जाएगा, मायोकार्डियम से वो हमारा किधर मिडिल कोरोनरी वेन के अंदर जाएगा, ठीक है। ये है राइट कोरोनरी आर्टरी के अंदर बात करना है तो, ठीक है। अभी हम लोग जा रहे हैं हमारा लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी के अंदर। देखो ये जो लेफ्ट को, ओहो, यह है लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी के बारे में हम लोग अभी हम लोग पढ़ने वाले हैं। ये लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी क्या है? First one lateral anterior descending artery, descending coronary artery. ये आपको ये बहुत इंपॉर्टेंट आर्टरी है क्योंकि most commonly, most commonly coronary occlusion होता है इसके अंदर। इसको हम लोग बोलेंगे विडोस आर्टरी, ठीक है। ये lateral ascending descend, lateral anterior descending artery, coronary artery के अंदर ये जाके आपको मायोकार्डियम को ब्लड प्रोवाइड करेगा। उसके बाद वहाँ से आपको आ जाएगा हमारा वेन, वो है हमारा ग्रेट कार्डियक वेन, नहीं तो कोरोनरी वेन, ठीक है। लेफ्ट नेक्स्ट, नेक्स्ट ब्रांच है हमारा सर्कमफ्लेक्स, सर्कमफ्लेक्स कोरोनरी आर्टरी। ये पूरा आपको मायोकार्डियम के पास आएगा, मायोकार्डियम से उसके बाद आपको वहाँ से post vein of left ventricle, ठीक है। Post vein of left ventricle से आपको किधर जाएगा, वो हमारा कोरोनरी साइनस के अंदर जाएगा। उसके बाद कोरोनरी साइनस से राइट एट्रियम के अंदर आ जाएगा, ठीक है। फिर से एक बार लेफ्ट एट्रियम, लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी का ब्रांचेस बता रहा हूँ, पूरा डिवाइड हुआ दो पार्ट्स के अंदर। एक है lateral anterior descending artery, L A D artery करके बोल सकते हो, वो आपको मायोकार्डियम को ब्लड प्रोवाइड करेगा। उसके बाद वहाँ से आपको ग्रेट कार्डियक वेन आएगा, ठीक है। नेक्स्ट है circumflex artery. Circumflex coronary artery क्या करेगा, मायोकार्डियम को ब्लड प्रोवाइड करेगा। वहाँ से आपको post vein of the left ventricle का, लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर जाएगा। लेफ्ट वेंट्रिकल से आपको वेन, वेन के अंदर जाएगा। लेफ्ट वेंट्रिकल वेन से आपको कोरोनरी साइनस के अंदर ब्लड जो है ड्रेन हो जाएगा, ठीक है। ये है कोरोनरी आर्टरीज का ब्रांचेस। अब हम लोग एक एक आर्टरी का अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है। First one right coronary artery, देखो ये इमेज देख लो। फॉर एग्जांपल ये राइट कोरोनरी आर्टरी के बारे में पढ़ रहे थे, ठीक है। ये जो आपको दिख रहा है ना, ये है हमारा राइट कोरोनरी आर्टरी, ऐसा आपको पीछे तक आ रहा है, ठीक है। यहाँ से आपको एक ब्रांच आया है, इसको हम बोल रहे हैं हमारा मार्जिनल आर्टरी। इसको ही हम क्या बोलेंगे, मार्जिनल आर्टरी। क्यों, देखो एक मार्जिन टाइप अपने नीचे तक आ रहा है ना, इसलिए हम इसको बोलेंगे मार्जिनल आर्टरी। वही कोरोनरी आर्टरी इमेज को देखो, इधर से आपको ये है पीछे से आ रहा है पोस्टीरियर रीजन से। पोस्टीरियर रीजन से देखो ये है हमारा मार्जिनल आर्टरी, पहले बात कर चुके हैं हम लोग। उसके बाद ये नीचे तक जा रहा है, ये है हमारा इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टल ब्रांच, ठीक है, इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टल ब्रांच है, ठीक है। ये है हमारा राइट कोरोनरी आर्टरी। अभी डिस्कशन देखो, ये राइट कोरोनरी आर्टरी ये आपको नॉर्मली ब्लड प्रोवाइड करेगा किसको, कोरोनरी सल्कस को। कोरोनरी सल्कस किसको बोला मैंने, जो एट्रियम एंड वेंट्रिकल को जो डिवाइड करता है उसको हम बोलते हैं सल्कस। सो वो ग्रू को, पूरा ग्रू को ब्लड प्रोवाइड कर रहे कौन, हमारा राइट कोरोनरी आर्टरी। कौन कौन से पार्ट्स को, एक राइट एट्रियम को एंड राइट वेंट्रिकल को, ठीक है। अभी राइट एट्रियम के अंदर एक पार्ट होता है कंडक्शन के रिलेटेड है, उसको हम बोलेंगे sino atrial node, S A node.
ठीक है। अगर ये राइट एट्रियम को अच्छे से ब्लड नहीं मिला तो कंडक्शन नहीं होगा, अगर कंडक्शन नहीं हुआ तो हार्ट का बीटिंग प्रॉब्लम आएगा, ठीक है। ये है फर्स्ट आर्टरी है, हम लोग देख रहे हैं sino nodal, sino atrial nodal artery. ये क्या कर रहे हैं, ये right coronary artery encircles base superior vena cava to supply the SA node. Superior vena cava से जो ब्लड आता है वो एसए नोड को ब्लड इंडिपेंडेंटली डोमिनेंट चाहिए, ठीक है। ये है, अगर एसए नोड के अंदर कुछ प्रॉब्लम आया तो हार्ट बीट के अंदर प्रॉब्लम आएगा। क्या कौन कौन सी प्रॉब्लम्स दिखेंगे, एक इन्फेक्ट होगा, दूसरा nodal dysfunction, SA nodal dysfunction हुआ तो नॉर्मली हार्ट बीट होना चाहिए 72 बीट्स पर मिनट, ठीक है। वो कम होने के चांस है, नहीं तो ज़्यादा होने के चांस है, टैकीकार्डिया होने के चांस है, नहीं तो ब्रैडीकार्डिया होने के चांस है। अब ये टैकीकार्डिया होता क्या है, जो हार्ट का बीट जो है नॉर्मल बीट से ज़्यादा बढ़ जा रहा है हार्ट बीटिंग, तो वो कंडीशन का हम बोलेंगे टैकीकार्डिया। अगर हार्ट बीट जो है बहुत कम हो जा रहा है बीटिंग, बीट, बीटिंग होना, तो उसको हम बोलेंगे ब्रैडीकार्डिया। दूसरा हार्ट ब्लॉक होने का भी चांस है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा राइट एक्यूट मार्जिनल आर्टरी, ये सप्लाई करेगा राइट ventricles को। हमारा पूरा राइट ventricles को कौन, कौन सी आर्टरी ब्लड सप्लाई कर रहा है, right coronary marginal artery supply करता है, ठीक है। अभी देखो हमारा लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी, अभी देखो लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी जो है आपको ऐसा नीचे तक आएगा, ये जो नीचे तक आ रहा है इसको हम बोलेंगे लेफ्ट एंटीरियर डिसेंडिंग आर्टरी। देखो एंटीरियर आ रहा है, डिसेंडिंग नीचे तक चला जा रहा है, ठीक है, इसलिए इसको हम बोलेंगे लेफ्ट एंटीरियर डिसेंडिंग आर्टरी, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि लेफ्ट ventricles को ज़्यादातर हार्ट को ब्लड यही आर्टरी ज़्यादा प्रोवाइड करता है। अगर इसके अंदर अक्लूजन हुआ तो आपको heart related sign and symptoms दिखेगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा, इधर से एक ब्रांच आ रहा है, देखो ये है सर्कमफ्लेक्स। सर्कमफ्लेक्स क्यों बोला, सरकम मीन्स सर्किल हो रहा है, ठीक है। एंट्री साइड से पोस्टीरियर साइड जा रहा है इसलिए इसको हम बोलेंगे circumflex. Circum circle flex, flexion, ऐसा फ्लेक्शन हो रहा है इसलिए इसको हम बोलते हैं सर्कमफ्लेक्स कोरोनरी आर्टरी, ठीक है। ये नीचे पीछे तक जाएगा, ये रहा, यह नीचे तक जाएगा, ठीक है। इसको हम बोलेंगे पोस्टीरियर लेफ्ट वेंट्रिकुलर बोलते हैं इसको, ठीक है। यह है एक एलएडी, दूसरा सर्कमफ्लेक्स आर्टरी। ये अभी हम लोग लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी का हम देख चुके हैं। अभी ये देखो लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी के डिस्कशन करेंगे। ये लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी के अंदर होता क्या है, ये नॉर्मली दो ब्रांचेस करके बोला मैंने पहले ही आपको, LAD and circumflex coronary artery, right. ये सप्लाई करेगा पूरा anterior and left lateral surface of the heart. एक एंटीरियर पार्ट को प्रोवाइड करेगा, लेफ्ट लेटरल सरफेस। देखो मैं लेफ्ट बॉर्डर लाइन कौन, कौन सी स्ट्रक्चर होगा हार्ट का, लेफ्ट ventricles. तो आपको आर्टेरियल पार्ट के अंदर एंड लेफ्ट लेटरल सरफेस का हार्ट को ये जो है ब्लड प्रोवाइड करेगा। अभी एक एक ब्लड वेसल देखो, first one L A D, left anterior descending artery, coronary artery, ये डिसेंड करेगा एंटीरियर इंटरवेंट्रिकुलर सल्कस तक। उसके बाद ये प्रोवाइड कर रहे हैं किसको, एंटीरियर लेफ्ट वेंट्रिकल वाल को, एंटीरियर लेफ्ट वेंट्रिकल वाल को ये जो एल ए डी जो है ब्लड प्रोवाइड करेगा। दूसरा anterior two third of the interventricular septum को प्रोवाइड करेगा, टू थर्ड इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम को प्रोवाइड करेगा। दूसरा बंडल ऑफ हिस, ठीक है, ये बंडल ऑफ हिस होता क्या है, देखो हार्ट की कंडक्शन, कंडक्शन होने के लिए हमको पूरा चार नोड्स है, एक ये S A node, sino atrial node, उसके बाद एक पाथवे आएगा उसको हम बोलेंगे इंटरनोडल पाथवे, उसके बाद एवी नोड आएगा, उसके बाद बंडल ऑफ हिस आएंगे, उसके बाद परकंजे फाइबर्स आएंगे, ठीक है। ये कंडक्शन जो इम्पल्सेस आएगा, ये इम्पल्स एक के बाद एक के बाद एक के बाद आने के बाद तभी आपको जब इम्पल्स आते हैं तभी आपका हार्ट बीट होगा, ठीक है। ये हम लोग जब फिजियोलॉजी पढ़ेंगे, हार्ट का फिजियोलॉजी, तभी मैं आपको इसको समझाऊंगा, ठीक है। अभी ये जो है एपेक्स, एपेक्स होता क्या है, मैंने पहले ही बोला टिप ऑफ द हार्ट को भी ये एल ए डी जो है प्रोवाइड करेगा, ठीक है। अभी ये L A D most commonly coronary occlusion होने के कॉमन साइट है, ठीक है। अभी सर्कमफ्लेक्स आर्टरी देखो, लेफ्ट सर्कमफ्लेक्स आर्टरी जो है ये लेफ्ट बॉर्डर हार्ट को and end of the posterior aspect को ब्लड प्रोवाइड करेगा, ठीक है। ये लेफ्ट वेंट्रिकल को ब्लड को प्रोवाइड करेगा। Next posterior inferior left ventricular wall को, पोस्टीरियर जो है वो सरफेस को जो है लेफ्ट सर्कमफ्लेक्स आर्टरी जो है ब्लड को प्रोवाइड करेगा, ठीक है। आज हम लोग ये है हमारा कोरोनरी सर्कुलेशन के बारे में। अब हमारा नेक्स्ट anatomy of heart का एक वीडियो बनाऊंगा, उसके अंदर क्या है कि clinical anatomy, only clinical importance एक ही वो क्लिनिक anatomy के अंदर मैं आपको हार्ट का anatomy के अंदर समझाऊंगा, ठीक है। अभी हम लोग लास्ट में जा रहे हैं हमारा, ठीक है। ब्लड प्रोवाइड कैसे होगा वो हम लोग देख चुके हैं, अब ब्लड को ड्रेन कैसे करेंगे वो हम लोग देखेंगे। देखो मैंने पहले ही बोला था कोरोनरी आर्टरी से आपको left and right coronary artery से आ रहे हैं, उसके बाद आपको ग्रेट कार्डियक वेन आएगा, मसल वेन आएगा, दूसरा स्मॉल वेन आएगा, posterior vein of the inter left ventricle वो भी आएगा। ये चार आपको ड्रेन करेगा। लास्ट में हमारा वो किधर जाएगा, लास्ट में वो हमारा ये रहा, ये है कोरोनरी साइनस, इधर से ब्लड आएगा, ठीक है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। कौन छोड़ा है ब्लड को, हमारा हार्ट। उसके बाद ये है कोरोनरी साइनस है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है कोरोनरी। देखो ये है वेन्स है, ठीक है, ये है great cardiac vein, middle vein and small veins. ये वेन्स आके आपको कोरोनरी साइनस आएंगे, वहाँ से आपको ब्लड जो है डीऑक्सीजनेटेड होने के लिए जाएगा, ठीक है। सो आज हम लोग की वीडियो में बात कर चुके हैं पूरा हार्ट के रिलेटेड इंट्रोडक्शन एंड उसका डायमेंशंस, सरफेस, रिलेशंस, उसका प्रोजेक्शंस एंड पेरिकार्डियल साइनस बात कर चुके हैं हम लोग। पेरिकार्डियम थोड़ा क्लिनिकल सिग्निफिकेंस देखे हैं हम लोग, पेरिकार्डियोसेंटेसिस एंड और हम लोग कोरोनरी आर्टरी का, heart का सर्कुलेशन का, वो सब कुछ हम लोग बात कर चुके हैं। सो, अगर आपको कुछ भी क्वेश्चन है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। अगर आप अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब, ठीक है। Have a nice day. Next video में हम लोग मिलेंगे, तो बाय बाय।